iQOO Z6 Lite Unboxing and Review. तो गाइस फाइनली इंडिया में iQOO की तरफ से एक बजट सेगमेंट 5G smartphone जो कि है iQOO Z6 Lite 5G, जो कि है four G B RAM and sixty four G B storage वाला वेरिएंट ये अभी जस्ट रिसेंटली लॉन्च हुआ है। और एक तरीके से कहना पड़ेगा ये जो iQOO जो स्मार्टफोन जो मैन्युफैक्चरिंग करता है ये काफ़ी अच्छे गेमिंग स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग करता है। और मेरे पास और भी iQOO के स्मार्टफोन है जिसमें से मैंने फर्स्ट टाइम एक बजट सेगमेंट में iQOO का ये स्मार्टफोन फाइव जी वाला स्मार्टफोन परचेस किया है, जो कि iQOO Z6 Lite है 5G, जो कि Stellar Green है। इसमें फोर जी बी का RAM, sixty four G B storage वाला वेरिएंट है, जो मैंने अभी यहाँ पर अमेजॉन से इसे परचेस किया है। इसका जो प्राइस है नियरली आपको चौदह हज़ार रुपये में, यानी कि थर्टीन थाउजेंड ट्रिपल नाइन में आपको अमेजॉन पर अवेलेबल मिल जाएगा। इसमें आपको और भी कलर्स अवेलेबल देखने को मिलेगा। तो मेरे पास जो है ये बेसिकली ग्रीन है, जो लेकिन जो एक्चुअल में ग्रीन दिखता नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपको यहाँ पर mystic night, lumina blue and then eleven black, ये आपको और तीन कलर्स मिल जाते हैं। तो मेरे पास है ये Stellar Green वाला कलर जो कि है फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का। तो लेट्स इस iQOO Z6 Lite 5G वाले स्मार्टफोन्स को अनबॉक्स करते हैं और चेकआउट करते हैं इसके कुछ फीचर्स, टेस्टिंग करते हैं sound quality, little bit of video quality और थोड़ा बहुत कैमरा से। तो बेसिकली iQOO की ये जो स्मार्टफोन कंपनी है काफ़ी न्यू है, लेकिन कम ही टाइम में इन्होंने काफ़ी अच्छा ग्रोथ मार्केट कैप्चर कर लिया है मोबाइल स्मार्टफोन्स कंपनी की। सो इट्स कंप्लीटली गुड। और यहाँ पे जो इनके बॉक्सेस के जो पैकेजिंग होते हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है, इस तरीके के packaging, it's completely unique, right. So let's unbox करते हैं। सो अगर टॉपिक स्टार्ट करने से पहले पॉइंट यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ, ये जो चैनल है मेरा कंप्लीटली एक ब्रांड न्यू चैनल है, तो अभी मुझे आप लोगों के सपोर्ट की जरूरत है। अगर आपको मेरे टॉपिक्स एंड वीडियोस पसंद आते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ गाइस यहाँ पर मैंने एक और सेकंड यूट्यूब चैनल मैंने और क्रिएट किया है जिसमें मैं कंप्लीटली डिफरेंट टाइप के वीडियोज़ वहाँ पर अपलोड करते रहता हूँ। तो जो मेरा सेकेंड यूट्यूब चैनल है गाइस उसका जो लिंक है वीडियो के डाउन साइड में है, तो आप जाके मेरे सेकेंड यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे मुझे आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा, आप लोगों का प्यार मिलेगा। तो please support and subscribe my second YouTube channel, link in a video description down side. So अब यहाँ पे आते हैं अनबॉक्सिंग पर। तो जैसे पहली बात यहाँ पे जो पैकेजिंग किया गया है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव किया गया है, सेम पोको की तरह इसका डिजाइन लग रहा है, राइट, पोको की जो स्मार्टफोन्स होता है। तो ये तो ऑब्वियस सी बात है, इसके ऊपर ये होगा नियरली, तो इसमें तो आपका बैक कवर ही होगा जो कि, और जो बैक कवर की जो क्वालिटी है गाइस ट्रस्ट में ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। जिस तरीके से अभी आजकल के जो स्मार्टफोन्स होते हैं उनके जो बैक कवर्स आते हैं इतना ज़्यादा क्वालिटी नहीं हो, लेकिन यहाँ पर ये अच्छे क्वालिटी का लग रहा है। तो इसको साइड में रखता हूँ। देन उसके बाद है यूजर मैनुअल्स, दैट्स इट. और ये है Stellar Green कलर, जो कि है, जो नाम है Stellar Green है, लेकिन किस एंगल से ग्रीन लगता है, ऑब्वियस बात है ब्लू टाइप का लगता है ये। और पहली बात हाथ में लेने के बाद इतना ज़रा हैवी फील नहीं होता है, हैवी लग रहा है लेकिन मीडियम टाइप में ये एकदम हैवी लग रहा है। और कैमरा की जो शेप्स जो <laughs> दिया गया साइज़ ये भी काफ़ी ज़रा बड़ा लग रहा है। सो ये है फ्रंट साइड से लुक, इसको साइड में रखते हैं। एंड देन उसके बाद है इसके नीचे ये एक स्टिकर नॉर्मल, देन इसके बाद है एक SIM ejected tool, and then इसके बाद है ये एक type C cable. So type C जो केबल है इसका लेंथ नॉर्मली उतना ही लेंथ है जितने नॉर्मल स्मार्टफोन्स की लेंथ आते हैं, दैट्स इट. और इसके अलावा यहाँ पर अभी और बॉक्स में कुछ भी यहाँ पर अवेलेबल। तो गाइस यहाँ पर आपको जो बॉक्स है, बॉक्स में आपको कोई भी चार्जर नहीं मिलता। आई थिंक ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से iQOO का ऐसा पहला एक बजट सेगमेंट स्मार्टफोन है 5G वाला जिसमें कोई भी चार्जर यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। बट यस, इसमें अगर आपको एक ऑफर भी मिलता है जिसमें आप अलग से 18 वाट का चार्जर आप परचेस कर सकते हो, यानी कि इसमें ये जो iQOO का जो स्मार्टफोन है iQOO Z6 Lite 5G, ये 18 वाट के चार्जर को सपोर्ट करता है, तो आप इसे 18 वाट के चार्जर से चार्ज कर सकते हैं। साथ ही में इसको अमेजोन से आप परचेस भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको कोई भी चार्जर नहीं मिलता है, सिर्फ एक टाइप सी केबल मिलता है। So that's all about. So guys boxes में जो आपको चीज़ मिलते हैं वो है ये एक, ये दो, ये तीन, चार और ये मोबाइल पाँच। तो ये पांच चीज़ें हैं जो आपको iQOO Z6 Lite के 5G वाले स्मार्टफोन्स के बॉक्स में देखने को मिलता है। सो, ये है iQOO Z6 Lite 5G। तो नीचे की तरफ आता है यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट्स, इसके बाद यहाँ पे हेडफोन जैक, स्पीकर्स, इसका साउंड टेस्टिंग भी करेंगे। राइट साइड में आता है volume up and down button, power button plus fingerprint button और बैक साइड में आते हैं कैमरास। तो यहाँ पर ओवरऑल जो सिम टूल्स है ये भी चेक करना तो बनता है कि एग्जैक्टली इसमें सिम टूल किट्स के बारे में कैसा। तो यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ ये सिम टूल किट्स मिलता है, इसे जैसे आपको टैप करना है और यहाँ से आपको ओपन कर लेना है। सो नाउ ये है इसका SIM tool kit, not bad that much. तो जो सिम स्लॉट्स है वो आपको इसमें ऐसा देखने को मिलता है। So overall it's not bad और इसको हम भी अंदर डाल देते हैं। सो, अभी इसको यहाँ पे इसका जो सेटअप प्रोसेस है वो यहाँ पे कंप्लीट कर लेता हूँ ताकि ज़्यादा टाइम यहाँ पर कंज्यूम ना हो। सो लेट्स इसका सेटअप प्रोसेस मैं कंप्लीट कर लेता हूँ। सो फाइनली यहाँ पर जो इसका सेटअप प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। जैसे इसका सेटअप प्रोसेस कंप्लीट होता है, इसका जो स्मार्टफोन का जो एग्जैक्टली लुक है वो ऐसा देखने को मिलता है। सो ट्रस्ट में जो ओएस इसमें दिख रहा है, जो भी iQOO का जो ओएस है, it's little bit of attractive दिख रहा है। और यहाँ पर जो iQOO जब भी कोई स्मार्टफोन लॉन्च करता है तो उसमें कुछ ना कुछ यूनिकनेस और कुछ ना कुछ खास बात तो होती है। तो यहाँ पर ये एक मैंने फर्स्ट टाइम एक बजट सेगमेंट में iQOO का ये बजट सेगमेंट स्मार्टफोन परचेज किया है। तो ओवरऑल जो पूरा सेटअप प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद जो स्मार्टफोन है इसका लुक आपको ऐसा देखने को मिलता है। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर स्मूथनेस सॉफ्टनेस की, तो जिस तरीके से मैं इसको स्क्रोलिंग कर रहा हूँ ये मुझे थोड़ा लिटिल बिट ऑफ स्मूथनेस लग रहा है, बट अभी स्मार्टफोन नया है तो इसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता। और उसके बाद ये है इसका पूरा का पूरा नोटिफिकेशन जार, जब इसको पूरा का पूरा स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। एंड देन उसके बाद यहाँ पर अगर आप इसके सेटिंग्स पे जाओ तो सेटिंग्स में ये है इसके पूरे के पूरे डिटेल्स। तो यानी कि पूरा जो डिटेल्स दिख रहा है वो इस तरीके के capture, it's not bad that much right.
तो यहाँ पर इसका स्टोरेज ऑप्शन ऐसा दिखता है, ट्वेंटी जी बी इसमें यूज हो चुका है, यानी कि जिसका सिस्टम है उसमें यूटिलाइज करने के लिए। अब उसके बाद यहाँ पर इसके पूरे फीचर्स को जान लेते हैं। अबाउट फोन में है और यहाँ पर यू कैन सी कि फोर जी बी इसमें रैम है प्लस वन जी बी का वर्चुअल रैम आप इसमें यूज़ करके आप इसको एक्सपांड कर सकते हैं। इसमें आया स्नैपड्रैगन का फर्स्ट जेन जो प्रोसेसर इसमें यूज़ किया गया है, एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ में आता है एंड्रॉइड ट्वेल्व। एंड then उसके बाद है यहाँ पर सिक्सटी फोर जी बी का internal storage which is not bad that much. और ओवरऑल यही इसकी पूरी की पूरी डिटेल जो फनटच ओएस के साथ में आता है ट्वेल्व के साथ में, which is not bad that much. अब यहाँ पर इसके थोड़े कैमरास के सेटिंग्स देख लेते हैं कि अगर आप कैमरास के उसको ओपन करते हो तो आपको क्या क्या सेटिंग्स यहाँ पर मिलते हैं। तो पहली बात यहाँ पर अभी मैं इसके फोटोज़ के सेक्शन में हूँ, तो यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट, फोटोज़, वीडियोस, मोर के ऑप्शन पे जब आप टैप करते हो तो इतने सारे जो सेटिंग्स हैं वो यहाँ पर अवेलेबल है। तो यहाँ पर आप स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। 50 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको कैमरास मिल जाता है। तो इसके बाद live photo, pro, time lapse, documents, piano, is not bad that much. तो अभी यहाँ पर मैं इसके वीडियो की क्वालिटी में, तो यहाँ पर आप जो मैक्स टू मैक्स जो वीडियोस यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो लेट यहाँ पर इसका वीडियो क्वालिटी चेकआउट कर ले। तो अभी मैंने रेजोल्यूशन पे टैप किया है, तो यहाँ पर आप टेन एटी पी और सेवन ट्वेंटी पी के जो वीडियोस है वो यहाँ पर इसमें ईजिली यानी कि शूट कर सकते हैं। इसमें फोर के का सपोर्ट नहीं दिया गया, ऑब्वियसली ये एक बजट सेगमेंट है तो आपको इसमें ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलेगा। उसके बाद फिल्टर्स के इतने सारे ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है, सो नॉट बैड. अब इसके बाद एक छोटा सा इसका साउंड टेस्टिंग करते हैं जिससे कि आपको इसका ऑडियो क्वालिटी का थोड़ा सा आइडिया आ जाएगा कि एग्जैक्टली इसमें ऑडियो क्वालिटी कैसा है। तो यहाँ पर इसका साउंड टेस्टिंग का एक बेसिक टाइप का साउंड टेस्टिंग कर लेते हैं और यहाँ पे चेकआउट करते हैं। तो ये है इसका मैक्स टू मैक्स साउंड। तो यहाँ पे मैंने पूरा इसका जो साउंड है वो पूरा का पूरा हाई किया है।
I got you and your vibes in my mind, I can't get 'em out. No matter how hard I try. I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions.
तो यहाँ पर साउंड क्वालिटी अगर मैं बात करूँ तो इतना ज़रा खास कोई साउंड क्वालिटी नहीं है, लेकिन यस एवरेज है, एवरेज से थोड़ा सा ऊपर इसका साउंड है। अब यहाँ पर ये जैसे कि मेरे पास एक और स्मार्टफोन है, ये है टेक्नो का टेक्नो पोवा थ्री। इससे भी अगर मैं कंपेयर करूँ, यानी कि इसमें मैंने थोड़ा सा इसका साउंड टेस्टिंग भी किया था, तो मुझे टेक्नो पोवा थ्री का जो साउंड क्वालिटी वो ज़्यादा बेटर लग रहा था as compare to this iQOO Z six Lite five G के कंपेयर में। अब उसके बाद यहाँ पर मेरे पास ये एक और स्मार्टफोन है जो कि है ये इन्फिनिक्स का नोट इलेवन एस, जो कि है पंद्रह हज़ार रुपये का स्मार्टफोन। तो ये भी पंद्रह हज़ार और ये भी नियर बाय पंद्रह हज़ार, तो दोनों का एक बार साउंड टेस्टिंग भी करते हैं तो जिससे कि आपको थोड़ा सा आइडिया आ जाएगा। तो ये जो इन्फिनिक्स का नोट इलेवन एस है, इसमें जो स्पीकर आता है वो डबल स्पीकर आता है विद डी टी एस सपोर्ट्स के साथ में, तो एक बार चेक करना तो बनता ही है, राइट। तो अब इसमें यहाँ पे मैं सेम ही सॉन्ग को प्ले कर रहा हूँ जो मैंने iQOO Z6 में प्ले किया था, और यहाँ पर अभी वॉल्यूम मैंने पूरा हाई किया।
I got you and your vibes in my mind, I can't get 'em out. No matter how hard I try. I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I.
So overall दोनों की जो साउंड क्वालिटी है वो थोड़ा सेम है, लेकिन यहाँ पर अगर आप इसको कंपेयर करो टेक्नो पोवा थ्री से, तो टेक्नो पोवा थ्री का जो साउंड क्वालिटी है वो ज़्यादा बेटर आता है iQOO Z six Lite five G के कंपेयर में। वैसे गाइस अब ये जो स्मार्टफोन है अभी कंप्लीटली न्यू स्मार्टफोन है, तो मैं भी जरा इसको एक्सपीरियंस करता हूँ, कुछ इसके पॉजिटिव कुछ नेगेटिव पॉइंट्स को मैं सर्च करता हूँ, देन उसके बाद मैं इसके रिव्यू टॉपिक भी कवर करूँगा जिसमें मैं डिटेल में इसके बारे में एक्सप्लेनेशन दूंगा। फिलहाल अभी यहाँ पे मैं स्मार्टफोन को एक नॉर्मल तरीके से अनबॉक्स करूँ, बट नेक्स्ट टाइम इसका एक रिव्यू टॉपिक भी कवर करूँगा। बट अभी फिलहाल जिस प्राइस रेंज में ये स्मार्टफोन अभी अवेलेबल मार्केट में, I think it's completely worth it, और जो भी इसमें फीचर्स दिए गए हैं।
सो ओवरऑल गाइस ये था इस iQOO Z6 Lite 5G वाले स्मार्टफोन का एक unboxing and review. I hope like this information. कुछ भी अगर आपको डाउट एंड क्वेश्चन आप डायरेक्टली मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching, have a good day. So अगर टॉपिक एंड करने से पहले एक पॉइंट यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ। यहाँ पर मैं इस जो चैनल है मेरा कंप्लीटली एक ब्रांड न्यू चैनल है। इसके अलावा मैंने एक और सेकेंड यूट्यूब चैनल मैंने और क्रिएट किया है जिसमें मैं कंप्लीटली डिफरेंट टाइप की वीडियोस वहाँ पर अपलोड करते रहता हूँ। तो जो सेकंड यूट्यूब चैनल है गाइस उसका जो लिंक है वीडियो के डाउन साइड में, वहाँ पर जाके आप मेरे सेकंड यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.